नमस्कार सभी किसान भाइयों को, आप बने हुए हैं एग्रीकल्चर टेक्निकल गुरु चैनल के साथ। किसान भाइयों, आज का वीडियो जो किसान भाई इस समय गेहूं की खेती कर रहे हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा शुरू से अंत तक। जैसे कि किसान भाइयों, इस वीडियो के तहत मैं आप लोगों को इसमें दो जानकारी दूंगा जो बहुत ही महत्वपूर्ण इस समय गेहूं में हम क्या प्रयोग करें, क्या ना प्रयोग करें। जैसे कि मैं आप लोगों को पहले बता दूं, सत्तर या अस्सी दिन की पीरियड की फसल हो चुकी है, चाहे वो अगेती हो या पछेती गेहूं की बुआई की हो किसान भाइयों ने। कहीं कहीं पे आप देख सकते हैं पीलापन नहीं जा रहा है, खेत में पीलापन बना हुआ है, कहीं पे हरापन बना हुआ है। इसका क्या कारण है, अब प्रयोग क्या करना है आप लोगों को। तो किसान भाइयों, आप लोगों को इस समय स्प्रे की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर स्प्रे आपको करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या स्प्रे करना है। पहली तो आप यूरिया, अगर आपने अभी तक आखिरी डोज जो यूरिया की दी जाती है वो नहीं दी है तो यूरिया का टॉप ड्रेसिंग के रूप में करना है और उसके साथ में आपको मिक्स क्या करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। जैसे कि यूरिया जो है वो नब्बे से सौ दिन की गेहूं की फसल में आखिरी डोज को पूरा कर देना चाहिए। किसान भाई इसको लेट लेके जाते हैं, उसका हमको उल्टा रिजल्ट मिलता है, उत्पादन भी प्रभावित होता है। तो भाइयों, आपको सल्फ़र जो है वो कम से कम तीन से चार किलो प्रति एकड़ सल्फ़र लेना है और आखिरी डोज यूरिया की लेना है जो आप प्रयोग करते हैं चालीस किलो पैंतीस किलो प्रति एकड़। उसमें अच्छे से इसको मिक्स करना है हाथों से और उसको टॉप ड्रेसिंग के रूप में देना है। बात आती है सिंचाई की। बाल निकलते समय सिंचाई ज़रूर करें अगर ज़रूरत है तो। खेत में नमी होनी चाहिए जब बालियां हमारी निकलती हैं। तो भाइयों, आप लोगों ने अगर स्प्रे पहले किया है उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, बाल निकलते समय ही स्प्रे करना है आप लोगों को, वो भी मैं आप लोगों को जानकारी देता चलूँ इस वीडियो के साथ। हमारे किसान भाई बालियां निकलने के बाद भी स्प्रे करते हैं, चाहे वो उन्नीस उन्नीस एन पी के का स्प्रे हो और या manganese, magnesium sulphate, manganese sulphate का स्प्रे हो, या कई किसान भाई हमारे सल्फ़र का भी स्प्रे करते हैं, यूरिया का भी स्प्रे करते हैं, लेकिन उतना बेनिफिट नहीं मिलता है जब हमारी बालियां निकलने की अवस्था होती है। उस समय स्प्रे नहीं करना चाहिए इन चीज़ों का। आपको ये साठ दिन की फसल में ही स्प्रे करना चाहिए तो पूरा रिजल्ट मिलता है। तो किसान भाइयों, हमारे जो दाने होते हैं गेहूं के वो क्यों सिकुड़ते हैं?
और कहीं कहीं पे बहुत ज़्यादा सिकुड़ जाते हैं, बालियाँ छोटी निकलती हैं, इसका आखिर कारण क्या होता है? आप लोगों ने देखा होगा, दानों पे धब्बे बने हुए दिखाई देते हैं, जिस कारण हमको अच्छी फसल का भाव भी नहीं मिल पाता है मार्केट में और खाने यूज भी नहीं रहती है जब अगर हम उसको यूज भी करते हैं। तो भाइयों, कई किसान भाई हमारे जो हैं वो इस चीज़ को थोड़ा गंभीर से नहीं लेते हैं और मैं आप लोगों को बताता हूँ, जब बालियाँ निकलने की अवस्था होती है या बाल निकल चुकी होती है हमारी गेहूं की फसल में, उस समय यूरिया का प्रयोग बहुत अत्यधिक कर देते हैं किसान भाई। कभी भी ऐसा ना करें। सौ दिन की फसल के अंदर ही आपको पूरी डोज जो नाइट्रोजन की देनी है वो आपको कोरम पूरा कर लेना है। उसके बाद बाल अवस्था में आपको दूधिया अवस्था जब बनती है, दूध बनता है बालियों में, उस समय भी हमारे किसान भाई स्प्रे कर बैठते हैं और यूरिया का स्प्रे भी करते हैं और टॉप ड्रेसिंग में भी देते हैं। ऐसा कभी भी ना करें किसान भाइयों। आप लोगों को जो मैंने वीडियो में बताया है उसी प्रकार से आप लोग गेहूं की फसल में इस समय प्रयोग करें। अगर आपकी फसल बहुत पछेती है गेहूं की, अगर लेट बुआई की है, उसमें अभी आप स्प्रे कर सकते हैं। अगर आपकी साठ दिन की फसल हुई है, पीलापन भी नहीं जा रहा है, उसमें आप यूरिया मैग्नी सल्फेट का स्प्रे कर सकते हैं। कम से कम सौ सवा सौ लीटर एक एकड़ की मात्रा लगेगी पानी की, और उसमें एक किलो से एक किलो आप जिंक मैग्नी सल्फेट ले लें और एक किलो यूरिया का स्प्रे करें इस समय। अगर आपने पछेती गेहूं की बुआई की है, साठ दिन की फसल अगर हुई है आपकी, उसमें आप स्प्रे अभी कर सकते हैं तो पूरा रिजल्ट किसान भाइयों मिलेगा। बाकी आप सल्फर का प्रयोग कर दें अगर आप अभी भी नहीं जा रही है, पीलापन ग्रोथ रुकी हुई है, कम से कम तीन से चार किलो प्रति एकड़। तो किसान भाइयों, जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो किसान भाइयों के हित में शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। और कोई सवाल अगर किसान भाइयों हैं तो आप पूछ भी सकते हैं कमेंट बॉक्स में, उसका जवाब भी दिया जाएगा। बाकी इसी तरीके से हम जानकारियाँ अपने चैनल पर लाया करते हैं। तो आज के लिए इतना था। सभी किसान भाइयों को जय हिंद।